लिंक्स लेने के लिए सिर्फ कंटेंट क्रिएट करना ही ज़रूरी नहीं है, आप कुछ टूल्स भी बना सकते हैं। तो अगर आप इनबाउंड marketing समझ जाएं, अगर आप लोगों की नीड समझ जाएं, अगर आप उनको वैल्यू डिलीवर करने की बात समझ जाएं, तो आपको ये अंडरस्टैंड हो जाना चाहिए कि आप सिर्फ लोग कंटेंट या वीडियोस या इमेजेस ही देखने नहीं आ रहे हैं, उनको आप डिफरेंट छोटी छोटी टूल्स देकर भी आप अपनी वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, ट्रैफिक बढ़ा सकते हैं और सबसे मज़े की बात आप लिंक्स भी बना सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मैं मोबाइल स्टोर चला रहा हूँ, मुझे पता है कि लोगों को प्रॉब्लम है मोबाइल फ़ोन लेने में, वो बजट फ़ोन देखना चाह रहे हैं, तो मैं क्या करता हूँ, मैंने एक गाइड क्रिएट कर दी। इस पर हम पहले बात कर चुके हैं। लेकिन मैं ये भी तो कर सकता हूँ कि मैं एक टूल ऐसा छोटा सा बना लूँ, मैं अपने डेवलपर को साथ बैठूँ, उससे बताऊँ कि भाई मुझे एक टूल बना दो जिसमें दो तीन चीज़ें चाहिए मुझे। एक चीज़ ये कि वो आ, मैं उसको ये कहूँ कि जी सेविंग्स कैलकुलेटर के नाम से कि आप कितना सेव करेंगे कितने महीने तो आप एक फ़ोन ले सकेंगे। तो फॉर एग्जांपल मुझे एक एक सैमसंग का या किसी हुआवे का एक फ़ोन पसंद है जो पचास हज़ार का है। अब मुझे ये देखना है कि मैं छः महीने में कितने पैसे सेव करूँ तो मैं पचास हज़ार मोबाइल लेने के काबिल हो जाऊँगा। सो आप वो फ़ोन सेलेक्ट करवाएं उससे, उसके बाद उसको पूछें कि जी आप मंथली कितना सेव कर सकते हैं। वो अगर मंथली बताता है कि जी मैं पाँच हज़ार सेव कर सकता हूँ, तो आपका नीचे रिज़ल्ट आ जाना चाहिए कि पाँच हज़ार अगर आप आ, सेव करेंगे मंथली तो आप छः महीने में या दस महीनों में पचास हज़ार इकट्ठा कर लेंगे और आप दस महीनों में अपना फ़ोन ले सकेंगे। अब कहने को ये आ, लग रहा होगा कि आपको ये इससे मुझे क्या फ़ायदा, इससे आपको फ़ायदा नहीं, इससे आपके यूज़र को फ़ायदा है। अगर आप उसको छोटी सी हेल्प करेंगे कि कैलकुलेट कर लें तो वो आसानी से कैलकुलेट कर लेगा। आपको लग रहा होगा पचास हज़ार कैलकुलेट करना कौन सा मुश्किल काम है, बात सिर्फ पचास हज़ार की नहीं है। अगर मेरा फ़ोन फोर्टी सेवन थाउजेंड का, मैं तीन महीने में उसको पैसे इकट्ठे करना चाहता हूँ तो डिवीज़न में कैसे करूँगा? अगर मेरा मैथ्स कमज़ोर है या मुझे टेक्निकल नहीं चीज़ें पता, तो मैं आपकी वेबसाइट पे आऊँगा, मैं सिर्फ लिखूँगा कि मैं महीने का मुझे ये फ़ोन चाहिए और मेरे पास तीन महीने में मुझे फ़ोन चाहिए, तो मैं कितने पैसे सेव करूँ तो मुझे फ़ोन मिल जाएगा। तो आपका कैलकुलेटर इस तरह से काम करना चाहिए कि वो डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन ऑटोमेटिकली करके बताए कि भाई इतने महीने अगर आप इतने पैसे सेव करेंगे तो आपको ये फ़ोन मिल सकता है। ये एक एग्जांपल मैंने आपको दी। इसी तरह से मैंने आपको एक और एग्जांपल पहले दी थी कि अगर आप किस्तों पे भी फ़ोन दे रहे हैं या आपके पार्टनर को किस्तों में फ़ोन दे रहे हैं, तो आप ये भी सजेस्ट कर सकते हैं कि भाई इतने महीने इतनी किस्तें दोगे तो ये फ़ोन तुम्हारा वैसे भी अभी ले सकते हो, इतनी किस्तें देनी पड़ेंगी। इस तरह के कैलकुलेटर्स मैंने अक्सर देखे हैं फाइनेंशियल वेबसाइट्स के ऊपर, जिसमें इंश्योरेंस वाले या फंड्स वाले जहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट या सेविंग्स करते हैं, वो आपको बताते हैं कि जी आप महीने के कितने पैसे सेव करेंगे तो आपको अल्टीमेटली कितना दस साल बाद, बीस साल बाद कितना रिजल्ट मिलेगा, या आप अगर आप इतने पैसे सेव करेंगे तो आपको इतना टैक्स देना पड़ेगा, या आपकी मंथली इनकम इतनी है तो आपके इतने आपका टैक्स जो गोशवारे हैं वो अल्टीमेटली आपने साल में इतना टैक्स पे करना होता है। तो ये सारी चीज़ें बेसिकली क्या है कि आपने अपनी ऑडियंस को वैल्यू देनी है, सिर्फ कंटेंट नहीं, इसको भी कंटेंट समझें, टूल्स को भी कंटेंट समझ कर अगर आप उनको अपने छोटे छोटे टूल्स बनवा लेंगे, ये करने को तो शायद आपकी थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट होगी डेवलपर के साथ बैठ के, लेकिन वैल्यू वाइज आप अपने कंपटीशन को बीट कर देंगे, आपका कंपटीशन आपको पकड़ ही नहीं सकेगा और आपकी अथॉरिटी इतनी बिल्ड हो जाएगी कि आप ऑटोमेटिकली लिंक्स जनरेट करेंगे। सो, जितना हमने पहले बात की कि आप इनबाउंड marketing करें, अच्छा कंटेंट लिखें और कंटेंट marketing करें, असल में जितनी सारी चीज़ें आप करते जाएंगे ये लिंक्स भी आपको मिलते जाएंगे, क्योंकि आप अल्टीमेटली एक अथॉरिटी बन जाएंगे। अथॉरिटी को जब भी जब आप क्रेडिबिलिटी विन कर लेंगे, लोग आपको लिंक करेंगे और अल्टीमेटली हमारी seo बेहतर होगी और I guess कि यही चीज़ हम सब चाहते हैं।